आज हम लोग बना रहे हैं चॉली की सबजी, देखी मैंने ये टू मीडियम साइस के पॉटेटोस लिये हैं, उसको बारिक काट दिया है, स्मॉल पीसिस में, और ये दाने वाली चॉली है, ये करीबन 500 ग्राम्स है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, सबसे पहले मैं, म अब उसमें मैं क्यों मिक्स सीट्स डाल रहे हूं, जीरा, अब उसमें मैं हींग डालूंगी, ग्रीन चिली, एक पर टेज्ट, अभी मैं उसमें डाल रहे हूं, चॉली और आलो की सबजी, अब उसमें डाल रहे हैं, नमक, बादर में थाने सा नमक, हंगी पूदर, शिरो पूदर, रहे चिली पूदर, रहे चिली पूदर, अब उसके लिख कनेवे, अब हम उसको 5-6 मिनिट तक स्लो फ्लेम पे रखेंगे, डब के, जब तक हमारी सबजी बन रहे हैं, तब तक हम लोग पना रहे हैं, मसाला चांस, ये वन बावल, छोटा सा बावल, दई लिया है, गर का जमाया हुआ दई है, उसको मैं भी फेंट रही हूँ, देखी, अब उसको मैं बरफ टालूँगी, इसमें मैंने पानी डलाए, अभी अमारी छास बन गई है, देखीए, अभी आप देख सकते हैं, पांच मिनी के बाद, पुरी सब्ची रेडी हो गई है, अभी हम इसमें टालेंगी, एक नीम्बू का रस, अभी मैं सब्ची को साव करती हूँ, देखी, अभी मैंने इसकी प्लेटिंग कर दिये, मैंने सब्ची को बावल में डाल दिये, यह मेरा होममेड अचार है, आम काचार, मैंने इसको रोटी के साथ सब्चावाल के साथ खा सकते हैं, पराथे के साथ खा सकते हैं, पुरी के साथ खा सकते हैं, और यह है मसाला चास, और इस पी थोड़ा कोरियंडर लिव स्टामंगी में अभी मेरी थाली रेडी है आप आईए मिलकर खाते हैं और थेंक्यू फोर वाचिंग मैं चैनल लव्यू लॉट्स